अलग अलग तरह से अलग अलग तरीके से पूछे गए सवाल के कई बार जवाब अलग अलग मिल जाते हैं। ऐसे में जो इन्वेस्टिगेशन के लिए अथॉरिटी एजेंसीज हैं, उनसे ही सवाल जवाब होगा या हुआ होगा तो ही सच सामने आएगा, ये उम्मीद है कि। लेकिन खुदकुशी सुशांत की जिस तरह जिन सर्कमस्टांसेस में हुई है उसका सच सामने आना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ एक परिवार का, एक एक्टर की मौत का, खुदकुशी का मामला नहीं, पूरा देश इस सवाल का जवाब ढूंढ रहा है। इधर Supreme Court ने कांग्रेस पार्टी से जुड़ी एक याचिका पर सुनवाई करने से इनकार किया है। ये याचिका 2008 में कांग्रेस पार्टी और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के बीच हुई एक संधि की जांच से जुड़ी थी, लेकिन कोर्ट ने इस याचिका को स्वीकार नहीं किया और याचिकाकर्ता को High Court जाने को कह दिया है। याचिकाकर्ता ने मांग की थी कि दोनों पार्टियों के बीच जो समझौता हुआ था उससे जुड़े तथ्यों को सार्वजनिक करना चाहिए। सुनवाई के दौरान मुख्य न्यायाधीश जस्टिस बोबडे ने हैरानी भी जताई कि कहा, आमतौर पर दो सरकारों के बीच संधि होती है, ऐसे में दो पार्टियों के बीच संधि कैसे हो सकती है। इधर बीजेपी नेता संबित पात्रा ने Supreme Court में दी गई इस याचिका के बहाने कांग्रेस और गांधी परिवार पर बड़ा हमला बोला। उन्होंने 2008 में कांग्रेस और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के बीच हुए करार को लेकर सोनिया गांधी और राहुल गांधी को निशाने पर लिया।
आपको याद होगा 7 अगस्त 2008 का वो दिन जब बीजिंग में मां बेटे सोनिया जी और राहुल जी दोनों जाते हैं और एक बहुत महत्वपूर्ण करार साइन होता है कांग्रेस पार्टी और CPC, the Chinese communist party के बीच में। देखिए, कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस पार्टी जाके चीन के साथ एक करारनामा साइन करती है और उसमें वो कहती है कि सारे इंपॉर्टेंट बायलैटरल, रीजनल, क्षेत्रीय और इंटरनेशनल जो अंतर्राष्ट्रीय विषय हैं, इन सभी विषयों पर हमारे आदान प्रदान होंगे, हम आपस में बातचीत करेंगे, आपस में सलाह मशवरा करेंगे। वाकई दिस इज एस्टॉनिशिंग, ये सरप्राइजिंग है। हमने भी उस समय कहा था और आदरणीय नड्डा जी ने भी उस समय कहा था कि यह सरप्राइजिंग है, इस प्रकार का करारनामा कैसे हो सकता है। और आज अगर मैं सही में कहूं तो our stand has been validated, we have been vindicated. जो हमने कहा था आज Supreme Court में कोई और नहीं बल्कि सर्वोच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस ने बिल्कुल उन्हीं शब्दों को कहा है कि यह सरप्राइजिंग है। मतलब यूपीए सरकार से परे जाते हुए गांधी परिवार के साथ चीन की सरकार और चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के बीच एक खास संबंध बने, इसलिए यह करार उसमें हस्ताक्षर हुए हैं।
सोनिया गांधी और राहुल गांधी पर बीजेपी के हमलों पर कांग्रेस ने भी पलटवार किया है और इसमें देर नहीं लगाई। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने कहा कि Supreme Court में मामले की सुनवाई से इनकार किए जाने के बाद इस मामले पर चर्चा की जानी जरूरी नहीं है। यही नहीं, पवन खेड़ा ने बीजेपी पर चुनाव में चीन की कंपनियों से मिली फंडिंग पर सफाई देने की मांग की।
आपने तो देखा होगा कि क्या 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 कहा Supreme Court ने और किस तरह से उस पर Supreme Court ने टिप्पणियां की, वो सबने सुनी। तो इस तरह की मिथ्या बातें ये लोग करते रहे, फैलाते रहे, उसमें हम क्या जवाब दें। आज आपके सामने बार-बार हम कई तथ्य सामने रखते हैं। पीएम केयर्स फंड के तथ्य आपके सामने रखे, प्रधानमंत्री के जो विशेष संबंध हैं चीन से वो हमने आपके सामने रखे, हमें भी छोड़ दीजिए, हमने जो रखा वो भूल जाइए।
बड़ी खबर आ रही है केरल से, जहाँ इडुक्की में जमीन खिसकने से मलबे में दबकर 15 लोगों की जान गई है। मलबे में दबे 50 से ज्यादा लोगों की तलाश जारी है। हादसे की जानकारी मिलते ही एनडीआरएफ के साथ पुलिस और दमकल के कर्मचारी रेस्क्यू ऑपरेशन में जुट गए हैं, जबकि 10 लोगों को मलबे से बचाया गया है। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री राहत कोष से हादसे में मारे गए सभी लोगों के परिवारों के लिए दो-दो लाख रुपए की मदद का ऐलान किया है, जबकि घायलों को पचास-पचास हजार रुपए देने की मदद दी जाएगी। तो ये तस्वीरें, 15 लोगों की जान चली गई है, एक बड़ा हादसा और एनडीआरएफ के जवान लगातार तैनात है। रेस्क्यू टीम अपना काम कर रही है, 50 लोगों की तलाश में जुटी हुई है, लेकिन मलबे में दबने से 15 लोगों की जान जाने के बाद से ही केंद्र सरकार की तरफ से मुआवजे का ऐलान भी हुआ है। केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री राहत कोष से हादसे में मारे गए सभी लोगों के परिवार के लोगों को दो-दो लाख रुपए का ऐलान किया है, जबकि घायलों को पचास-पचास हजार रुपए देने की मदद की बात कही है। केरल के इडुक्की में जमीन खिसकी है और जमीन खिसकने से हुए हादसे पर pm modi ने दुख जताया है। पीएम ने ट्वीट किया है, इडुक्की के राजा मलाई में जमीन खिसकने से हुए हादसे में लोगों की मौत से दुखी हूं। दुख की इस घड़ी में पीड़ित परिवारों के साथ मेरी संवेदनाएं। प्रार्थना करता हूं कि सभी घायल लोग जल्द ठीक हो जाएं। एनडीआरएफ और प्रशासन के लोग मौके पर पीड़ितों की मदद करने में लगे हैं। केरल समेत देश के कई इलाके इन दिनों बाढ़ से जूझ रहे हैं। कहीं बारिश का पानी नहीं निकला है तो कहीं बांध से टूटे पानी ने तबाही मचा दी है। बर्बादी ऐसी है, उसकी तस्वीरें आप देखिए स्क्रीन पर। महाराष्ट्र के कोल्हापुर में पंचगंगा नदी का पानी खतरे के निशान के ऊपर आ गया है। उत्तर प्रदेश के गोंडा में सरयू और घाघरा नदी में आई बाढ़ की वजह से तटबंध टूट गए हैं, तो कर्नाटक के बेलगावी में और केरल के एर्नाकुलम में भी बारिश की मार बाढ़ बनकर गांव पर टूट पड़ी है। बिहार के मुजफ्फरपुर, गुजरात के जूनागढ़ और कर्नाटक के कोडगू में भी बाढ़ के हालात काबू से बाहर हैं।
केरल के एर्नाकुलम में भारी बारिश के बीच आए हाई टाइड की वजह से समंदर का पानी गाँव में घुस गया है। हालाँकि प्रशासन और गाँव वालों ने समंदर के पानी को गाँव में घुसने से रोकने के लिए गाँव की सीमा पर रेत और मिट्टी से भरी बोरियों की दीवार खड़ी की थी, लेकिन समंदर की लहरों के तेज बहाव में ये दीवार ढह गई और समंदर का पानी गाँव में घुस गया। निचले इलाकों में बने कई गाँव में समंदर का पानी दाखिल हो गया है। केरल के वायनाड में भारी बारिश और बाढ़ के बीच एनडीआरएफ के जवान पानी में फंसे लोगों को बचाने में लगे हैं। वायनाड में एक पुल टूटने की वजह से कुछ लोग फंसे हुए थे। इसके बाद एनडीआरएफ के जवानों ने मोर्चा संभाला और रस्सी पर एक जाल का झूला बनाकर लोगों को नदी पार कराने की कोशिश शुरू की और इसके बाद लोग एक एक कर पहाड़ी नाले को पार करते गए। उत्तराखंड के चमोली में अचानक पहाड़ खिसकने से मलबा सड़क पर आ गिरा है। यह हादसा बद्रीनाथ हाईवे पर हुआ है। पहले पहाड़ के ऊपर से कुछ पत्थर गिरने शुरू हुए और जब तक लोगों को कुछ समझ में आता तब तक एक तेजी से पत्थर नीचे गिरना शुरू हुआ। गनीमत ये रही कि हादसे के समय उस रास्ते से कोई गाड़ी नहीं गुजर रही थी, लेकिन पहाड़ से मलबा गिरने की वजह से सड़क पर गाड़ियों की आवाजाही ठप हो गई। केरल में बाढ़ की मार की एक डरावनी तस्वीर सामने आई है। एर्नाकुलम जिले में ऐसी बाढ़ आई कि हाथी का एक बच्चा ही बह गया। ये हादसा तब हुआ जब पेरियार नदी में आई बाढ़ का पानी नीरा मंगलम के जंगलों में पहुँच गया और इस पानी की चपेट में हाथी का एक बच्चा आ गया। पानी का बहाव इतना तेज था कि वो अपने साथ हाथी के इस बच्चे को भी बहा ले गया। पेरियार नदी के पानी में बहते हाथी के बच्चे को बचाने की कोशिश नाकाम साबित हुई। उत्तर प्रदेश के गोंडा में सरयू और घाघरा नदियों में आई बाढ़ तबाही मचा रही है। तमाम तैयारियों के बाद भी नदियों के तटबंध बाँध के पानी को नहीं रोक पाए हैं और बाढ़ का पानी बाँध तोड़कर गाँव में घुस गया है। हालाँकि लंबे समय से सरकारी अफसर बाढ़ से निपटने की तैयारियों का दावा कर रहे थे, लेकिन बाढ़ के तेज बहाव में 50 मीटर तक तटबंध टूट गया और अब घाघरा के पानी ने खेतों की जमीन को भी काटना शुरू किया है। घाघरा का पानी खतरे के निशान से 45 सेंटीमीटर ऊपर बह रहा है और बाढ़ की मार से बचने के लिए लोग घर छोड़कर जाने को मजबूर हैं। केरल के कोच्चि में भारी बारिश के बाद पेरियार नदी में आई बाढ़ का पानी शहर में घुस गया है। पानी का बहाव इतना तेज था कि वो नदी के किनारे के बांधों को तोड़ते हुए बाहर आ गया और शहर के पास बने शिव मंदिर को भी अपनी चपेट में ले लिया। बाढ़ का पानी मंदिर के अंदर भर गया और लोगों को मंदिर में पहुँचने में दिक्कत आ रही है। बिहार के मुजफ्फरपुर में बाढ़ का कहर जारी है। मुजफ्फरपुर में बहने वाली बूढ़ी गंडक और बया नदियों का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है। बूढ़ी गंडक से जुड़े तिरहुत नहर का बाँध टूटने के बाद पानी पंचायतों में फैल ही रहा है। मुजफ्फरपुर में बाढ़ की वजह से कई गाँव पूरी तरह से डूब गए और हजारों लोग बेघर हो गए।
उत्तर प्रदेश के मऊ जिले में घाघरा नदी की बाढ़ तबाही मचा रही है। मऊ के मधुबन इलाके में तो बाढ़ की वजह से बांध के किनारे भी टूटने लगे हैं। कम से कम तीन गांव पूरी तरह से डूब गए। हालांकि प्रशासन ने लोगों की मदद के लिए राहत कैंप भी खोलने का दावा किया है, लेकिन अब भी हजारों लोगों को मदद का इंतजार है। दस से ज्यादा गांव घाघरा नदी की बाढ़ की मार झेल रहे हैं और कई लोग अब गांव छोड़ने को मजबूर हैं। कर्नाटक के कोडगू में भारी बारिश की वजह से कई जगहों पर जमीन खिसकने की घटनाएं सामने आई हैं। कोडगू में कई जगहों पर बाढ़ जैसे हालात हैं। वहां शहर के भागदेश्वर मंदिर में भी बाढ़ का पानी पहुंच गया है। अभी तक मंदिर से बाढ़ का पानी नहीं निकाला गया जा सका है। प्रशासन का दावा है कि जब तक बारिश नहीं रुकती तब तक बाढ़ से निजात मिलने में मुश्किल होगी। केरल के वायनाड में पिछले एक हफ्ते से जारी बारिश की वजह से बाढ़ आ गई है। वायनाड में बहने वाली नदी काबिनी का पानी भी खतरे के निशान के ऊपर है। वायनाड में कई इलाकों में सड़कों पर पानी बह रहा है, कई गांव पानी में डूब गए हैं और हजारों लोग बेघर हैं। मौसम विभाग ने केरल में वायनाड, इडुक्की और मलप्पुरम में 11 अगस्त तक भारी बारिश की आशंका की वजह से रेड अलर्ट जारी किया है। कर्नाटक के कोडगू में बाढ़ की वजह से हालात काफी बिगड़े हैं। वहां सड़कें कमर तक पानी में डूबी हैं। लोगों के लिए आना जाना भी मुश्किल है। भारी बारिश के बाद बाढ़ का पानी इतनी तेजी से बढ़ा है, वो कॉफी के बागान में भी भर गया है। और अब बात ऑनलाइन शॉपिंग के शौकीनों के लिए, जो कि एक अच्छी न्यूज़ है।